नमस्कार वेदर्शकों आप सभी का मैं बहुत बहुत हाल्दिक स्वागत करती हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों चलिए हम सभी आज इस वीडियो में जानते हैं घुडा देखने का अर्थे जी हां दर्शकों स्वापन साच के अनुसार हमें जो भी सपने दिखते हैं उनके कोई न कोई अर्थ हमें संकेट लिखते हैं तो अगर आपने घुडा देखा है तो स्वापन साच के अनुसार ये भाग जगाने का प्रतीत कहा जाता है अगर आपने सपनी में घोड़े का दर्शन किया है तो ये आपको भाविश में अचित उन्नती के ओर सैथेट करता है और घोड़े पर अगर आप सवार होते ही अपने को या किसी और को देखे हैं तो जणल ही व्यापार में आपको लोगों से मदद भी मिल सकती है और उन्नती प्रगती हो सकती है अगर आपने सपनी में गोड़ी को जन्म बच्चे को देते भी ये देखा है तो आपको कोई ऐसा मित्र ऐसा दोस्त मिलने वाला है जो आपकी बड़ी सहायता करेगा और आपके कारी में सह भागी बनेगा तो दोस्तो इस तरह से शुब अशुब हमें कई प्रकार के सपने दिखते हैं उनका कुछ न कुछ संकेत मिलता है अगर आपने देखा है घोडे सफीद रंके हैं तो दोस्तो ये आपके लिए अच्छे समय आने की ओर भी संकेत देता है अगर घोडे से आप उतरते भी ये देख रहे हैं तो निर्धनता खतम होगी और सारी रिक सुक भी मिलेगा लक्ष्मी का वास होगा खुशिया भी आपकी घर में बढ़ेंगी अगर आपने पंक वाला घोडा देखा है तो दोस्तो ये आपको प्यार और अच्छे भविश्य की ओर संबंद में सुधार की ओर संकेत करता है दोस्तो अगर आपने देखा है कि घोडा दोड रहा है तो आप अपने कैरियर में आगे बढ़ेंगे ब्यापारी हैं तो ब्याबार अच्छा होगा सर्विसमेन है तो आपका प्रमोशन होगा और भी बहुत सारी खुशियां आने की होड संकेट देता है अगर आपने काला रंग का घोड़ा देखा है तो ये आपको संकेट देता है कि आपको जल्दी ही सफलता अपने कारेशेत्र में मिलेगी अच्छी सर्विस मिल सकती है आपका काम उन्नती प्रगती की ओर बढ़ सकता है और परिवार भी आपका सहयोग करेगा और आपके प्यार की जिन्दगी भी अच्छी होगी और आपको अपना जीवन साथी मिलेगा सपने में अगर देखा है आपने सजा हुआ घोड़ा तो दोस्तों ये आपके लिए संकीत करता है कि आप पैसे सोच समझ कर खर्च करें अगर आपने स्लेटी रंग का घोड़ा देखा है तो ये आध्यात्मिता धार्मिक ताकि और बढ़ने की और सांती प्राप्ती की और संकीत करता है अगर आपने देखा है मड़ा हुआ खोड़ा तो ये सपना आपको निरासा मिलने की और असफलता मिलने की और संकीत देता है अगर आपने सपनी में देखा गर्भोती घोडी को तो कोई दुरघटना हो सकती है पईवार में इसके साथ पूछ केवल देखा है अगर आपने घोडा या घोडी की तो आपको खुस खबरी मिल सकती है आपका विवह भी चलदी हो सकता है अगर आपने सपनी में घोड़े से गिर्थे विये लेगा तो कोई अप्री घटना हो सकती है और सेहत पर कुछ असर आ सकता है इसलिए दोस्तों आप सोच समझकर खान पान करें अच्छा होगा और सपनी में दोस्तों घोड़ा घोड़ी एक साथ देखा है तो आपकी दोस्ती जो है बढ़ेगी लेकिन हो सकता है प्यारे दोस्त को खो सकते हूं इसलिए अपने संबंद को बचा कर दे रखिए और शुप कर्म करते रहें कोई ऐसा काम ना करिए जिससे आपके दोस्ति में दरार आए तो दोस्तों बहुत धे सारे सपनी होते हैं उनके अलग-अलग अर्थ भी होते हैं अगले वीडियो में एक जानकारी और नई लेकर हासी होंगे चैनल को सब्सकाइब करते बने रहें हमारे साथ नमतकार धन्यवाद